मातर 23 से 24 साल की उमर में तीन हत्याओं को अंजाम देने वाला मंत्री लेसी सिंग का भतीजा आशिर सिंग उफ अठिया अफगिरफ्तार हो चुका है लेकिन अब उसकी जो कहानी सामने आ रही है उसको जान कर आप हैरान हो जाएंगे बतादे की ये मासूम सा दिखने वाला गलका तीन हत्याओं को अंजाम दे चुका है और अपने हत्या करने की अंदाज के वज़े से रास्टी अस्तर की मीडिया की सुर्खों में रहा और साफ को रुपी इल्जाम लगा जीडियो कोटे से मंत्री लेसी सिंग के उपर कि उन्हें अपने राजितिक बर्चसों को बचाने के लिए आसिस सिंग उफ अठिया का इस्तमाल किया हलाकि मंत्री लेसी सिंग ने कहा कि इन तमाम हत्याओं से उनका कोई लिना दिना नहीं है और वो कई महिनों से अपने गाओं सरसी नहीं गई है लेकिन उसकी कहानी जो है वो यहीं बया कर रही है कि कहीं न कहीं इसमें जीरी कोटेश से मंत्री लेसी सिंग का हाथ है और उनके आसिरवात की वज़े से ही आसिस सिंग फठिया ने इन हत्याओं को अंजाम दिया सबसे पहली हत्या उसने विधान सभाद चिनाव के दिन की थी बेनी सिंग की हत्या बेनी सिंग और बिट्टू सिंग दो भाई था जो धमदहा विधान सभाद छेत्र जहां से लेसी सिंग चनाव रड़ रही थी वहां से आरजेडी के तरब से दिली प्यादव ने टाल ठोका था बिट्टू सिंग और बेनी सिंग जो है वो दिली प्यादव के लिए परचार कर रहे थे और लेसे सिंग के भतीजे को ये बात नागवार गुजरी और उसकी तूतू में में बेनी सिंग से हो गई थी जिसके बाद बिधान सभाद चिनाव के दिहने उसने बेनी सिंग की हत्या की थी एक 11 नमंबर 2020 को उसने रिंटू सिंग की हत्या की जो पूर जिलापरशक था और उसकी पतने उस वक जिलापरशक थी ये बताया जाता था कि रिंटू सिंग जो है वो कहीं ने कहीं लेसी सिंग को चुनाव रहा था और खबर ये थी कि उसने बकाइदा जिस लेसी सिंग के जो समर्थक थे वहां से जिलापरशत चुनाव हार गए थे और रिंटू सिंग ने अपनी पत्नी को चुनाव जितवा द वक्त में वो दमदाहा विधान सवाच्छित कोचिनाव रणने के तैयारी कर रहा था और वो कहीं ने कहीं मंत्री लेसी सिंग के वर्चस को चुनोधी दे रहा था और ये बात अठिया को अच्छा नहीं लगा और उसने 11 नमंबर 2021 को रिंटू सिंग जो पुर्वजिला परश नहीं होती है और वो ठीक अपने वादे के अनुसार रिंटू सिंग को मौत घाट उतार देता है उसके बाद उनकी पत्री और बहन लगातार जो है मीडिया में कर कहती है इसमें मंत्री लेसी सिंग का हाथ है उन्हीं के चलते उनका भतिजा है वो बेखोफ है और लगातार घटनाओं को अन्जाम दे रहा है और हमारे परिवार की किसी और लोगों की हत्या हो सकती है उसके बाद उसके गिरफतारी नहीं होती है मंत्री लेसी सिंग कहती है कि वो कई महनें से अपने गाउं नहीं गई है और उनका इन हत्याओं में कोई हाथ नहीं है लेकिन सवाल य को रिंटू सिंग की हत्या करता है कि युक्स डर होता है कि आने वाले वक्त में वो उनकी चाची यानि लेसिस सिंग के लिए एक परदंदी बनकर उभर सकता है और फिर 11 मुंबर 2020 को उसे मौत के घार उतारता है उसके बता दे कि रिंटू सिंग का एक दोस्त होता है जो है वो एक बस अस्रिंट का ठेका लिया वरता है अठिया कहता है कि वो बस का ठेका है उसे करना है लेकि निरज्जा नहीं मानता है उसके बाद 6 जनमरी को निरज्जा को भी मौत घार उतार दी जाता है जिसके बाद ये हत्याय जो है वो बिहार में सासा पुर्य सुर्ख्यां बनती है और तब जाकर जब पुलीस प्रसासन पर इसको लेकर दवा बनता है तब उसे गिरफतारी होती है बता दे कि अठिया जो मात्र 23 से 24 साल का है वो उसने मात्र मैटरी तक पढ़ाई किये आगे ये पढ़ाई के लिए उसे जो है वकायदा पूर्निया भेजा गया था लेकिर अपने उग्र सभाब के चलते वो लड़ाई जगले करता था नशे का सेवन करता था और बाद बाद ने उनके प्रतंदू को हटाया सके लेकि लेसे सिंग लगातार कह रही कि उसमे कोई यहाथ नहीं है गिरफतारी के बाद अब जो एस्पी है वो यह कह रही है कि जो नीरत जाओं या रिंटू सिंग हो जा फिर बननी सिंग है बेनी सिंग है उनसे उनका व्यक्तिगत जो है वो साफ है कि अठिया ने जिन लोगों की भी हत्या की है वो राजिती से जुड़ी विये वो लगातार लेसे सिंग के लिए जो है वो चुनावती बन रहा था उसने वकादा आरजीड कैंडिडेट के लिए चुनावा प्रचार किया था और इस वज़े से अठिया ने तीनों ल वे खौफो कर तीन-तीन हत्याई कर चुका है तो अब देखने वाली बात होगी क्या कुछ होती है हमारी नजरे जो है इन तमाम खबरों पर बनी रहेगी आप देखते रहें जंता जंक्शन बहुत बहुत धन्यवाद